Hello everyone और again welcome to alok's physics. Alok's physics में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप मेरे पूरे इंटायर फिजिक्स को विथ कंपटीशन, चाहे आप इलेवेंथ हो चाहे ट्वेल्थ हो, आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के सेपरेटेड स्टेट वाइज और सी बी एस ई जो एन सी आर टी वगैरह है उनके उनके भी लिए अटेंड कर रहे हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों अवेलेबल है मेरे पास। और मेरी जो सारी कोर्सेज हैं आप लाइव अटेंड कर सकते हैं यूट्यूब पर, विद्याकुल पर और अनअकैडमी पर, ठीक है। अगर आपको मेरे सारे कोर्सेज अगर चाहिए, किसी भी एक कोर्स में आप इनरोल होना चाहते हैं तो ऊपर जो नंबर आ रहा है उस नंबर पे आप कॉल कीजिए और अपना इनरोलमेंट करवा लीजिए, ठीक है। और बहुत एक्साइटिंग ऑफर्स भी हैं, ठीक है। मेरा जो कोर्सेस है आपको इलेवन ट्वेल्थ के साथ साथ iit-jee neet के लिए प्रिपरेशन कराएगा। हिंदी इंग्लिश दोनों डिफरेंट डिफरेंट बैचेस चल रहे हैं, ठीक है। Okay, thank you. Hello everyone, तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं एक्सियल पोजीशंस और End On Positions. एग्जैक्टली ये पोजीशंस क्यों निकालते हैं, किस लिए निकालने की जरूरत पड़ी, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा पहले करते हैं, फिर बाद में बताते हैं कि होता क्या चीज़, ठीक। मेरी एक सिंपल सी जानकारी, आप बात को समझने की कोशिश करें कि मान लीजिए कि कोई अंधा आदमी है, मान लीजिए कोई अंधा व्यक्ति है, मान लो कि यहाँ पे कहीं पे आग जल रहा है, यहाँ पे कहीं पे आग लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे एक अंधा व्यक्ति, एक अंधा आदमी है, ठीक, ब्लाइंड मैन, ठीक है। अब इस ब्लाइंड मैन को ना, इसको यहाँ पे थोड़ा सा आग लग रहा होगा, कुछ तो डिफरेंस लग रहा होगा ना आग कि कितना उसकी इंटेंसिटी इस जगह पे, कितनी उसकी तीव्रता इस जगह पे, उस आग की कितनी तीव्रता इस जगह पे, उसको कुछ तो एक्सपीरियंस हो रहा होगा, ठीक है। तो वो अंधा आदमी अगर थोड़ा सा एक फीट गया तो उसको थोड़ा सा इंटेंसिटी और बढ़ा, और एक फीट गया तो इंटेंसिटी और बढ़ा, तो पर्टिकुलर एक लाइन में उस आग के पास जैसे जैसे जा रहा है तो उसकी इंटेंसिटी एक फिक्स रेट से क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। पॉइंट बी नोटेड। जैसे जैसे वो व्यक्ति उस आग की ओर धीरे धीरे बढ़ रहा है, जैसे जैसे धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ेगा, वैसे ही वैसे क्या होगा, उसको आग का अनुभव बढ़ता जाएगा, ठीक है, एक निश्चित दर से बढ़ता जाएगा। जैसे एक फीट से दूर था तो उसको आग मान लो कितना टेम्परेचर लग रहा था, उसको जो टेम्परेचर लग रहा था सिक्सटी डिग्री सेल्सियस लग रहा था, फिर थोड़ा सा एक फीट के बाद जाने के बाद सेवेंटी डिग्री सेल्सियस, फिर एक फीट जाने के बाद एट्टी डिग्री सेल्सियस, मतलब हर फीट में कितना डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो रहा था, टेन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो रहा था। बात समझ में आया? वो ऐसा जा रहा था, ठीक। तो एक पॉइंट याद रखना है यहाँ पे, अपन क्या करना है, intensity of electric field, intensity of electric field due to due to electric dipole, electric dipole, ठीक है, किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना। यहाँ शॉर्टकट में लिखा हूँ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, शॉर्टकट में लिखा हूँ इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। आप उस पॉइंट को समझ लेना, ठीक है। इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं शॉर्टकट में वहाँ पे लिखा हूँ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब बात को समझेंगे, अच्छे समझेंगे, बड़े इत्मीनान समझेंगे। अगर मान लो कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, यहाँ पे प्लस क्यू रखा हुआ, यहाँ पे माइनस क्यू रखा हुआ है, याद है ना, मैंने इसके पिछले क्लास में बताया था, क्या बताया था, क्या बताया था, डेफिनेशंस फिर से रिपीट करेंगे, क्या बताया था definitions. When two equal magnitude but opposite charges are placed very close together, when two equal magnitude but opposite charges placed very close together, then this whole system is called electric dipole, ठीक है। यदि किसी समान परिमाण के किंतु विजातीय आवेश एक दूसरे से किस दूरी पर हो, एक दूसरे से अल्पांश दूरी पर हो, तो उस पूरे निकाय को वैद्युत ध्रुव कहते हैं। तो मान लो कि इसके सीधे जाएंगे, सीधे चलते जाएंगे, ठीक है ना, तो सीधे चलते जाएंगे तो एक निश्चित बिंदु से आप हर एक पॉइंट पे उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, अलग अलग होगी। हर एक पॉइंट पे उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, अलग अलग होगी। ठीक उसी प्रकार जिसमें आग के पास जा रहे हैं या आग से दूर आते जा रहे हैं, मान लो कि इस जगह पे आग का कितना डिग्री सेल्सियस था, अस्सी डिग्री सेल्सियस, एक फीट आया सेवेंटी डिग्री सेल्सियस, एक फीट आया सिक्सटी डिग्री सेल्सियस, एक फीट आया फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, मतलब एक फिक्स पॉइंट के बाद जो डिग्री सेल्सियस में इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग हो रहा है वो फिक्स्ड है, ठीक है ना। तो सेम वैसे ही अगर कोई डाइपोल होगा ना, डाइपोल का अगर इधर एक चार्ज रखा रखा हूँ, यहाँ पे एक चार्ज रखा हूँ पॉइंट वन पे, तो वो अलग इंटेंसिटी फील करेगा। फिर एक और थोड़े डिस्टेंस, उतने एक इक्वल डिस्टेंस पे गया, मान लो एक फीट पे गया या दस सेंटीमीटर, ठीक है, कुछ डिस्टेंस पे जब जाऊंगा ना तो इंटेंसिटी क्या होगा, एक फिक्स रेट से गिरना चालू हो जाएगा। यहाँ गया, मान लो कि इंटेंसिटी का यूनिट पता है कि नहीं पता, सबको पता होना चाहिए। मैंने बताया था E is equal to F upon Q, मतलब newton per coulomb, newton per coulomb. यहाँ पे तब जब था तो मान लो कि यहाँ पे हंड्रेड न्यूटन पर कूलम था, लेकिन दस सेंटीमीटर के बाद उसको कितना मिला, नाइन्टी न्यूटन पर कूलम। फिर, फिर दस सेंटीमीटर के बाद, फिर से दस सेंटीमीटर के बाद अस्सी न्यूटन पर कूलम, फिर से दस सेंटीमीटर के बाद, फिर से दस सेंटीमीटर के बाद मिला उसको सेवेंटी न्यूटन पर कूलम। तो वो क्या देख रहा है कि एक फिक्स पॉइंट के बाद इंटेंसिटी क्या हो रहा है, एक फिक्स रेट से गिर रहा है, ठीक। ऐसा किसमें, सिर्फ इसके सीधे में जाएंगे तो ठीक, तो इसको इसके एक्सिस में ही अपन देख रहे हैं ना, इसके अक्ष पे ही देख रहे हैं ना, ठीक है। तो पहला बना था अक्षीय स्थिति, जिसको बोलते हैं End On Positions. तो इंटेंसिटी को अपन फर्स्ट किसमें निकाल सकते हैं, फिक्स पॉइंट में, जिसको अपन बोलते हैं End On Position, या इसको बोलते हैं एक्सियल पोजीशन, ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं, हिंदी में भी दो नाम है इसका, एक होता है अक्षीय स्थिति, क्या होता है, अक्षीय स्थिति, या इसी को बोलते हैं अनुदैर्ध्य अनुदैर्ध्य अक्षीय है ना, सॉरी अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य स्थिति, ठीक। अब देखो, अब आग ऐसा लग रहा था, ठीक है। एक पॉइंट तो आपको समझ में आया कि एक्सियल क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक्सिस के फिक्स पॉइंट के बाद उसकी इंटेंसिटी क्या होगा, फिक्स पॉइंट से डिक्रीज होना चालू हो जाएगा। तो हमको डायरेक्ट कुछ भी अब, अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी। अब अगर मान लो कि यहाँ से, यहाँ से जो स्टार्ट हो रहा है वहाँ से बोलेगा कि अगर 40 सेंटीमीटर पे गया तो चार बार गिरा देंगे, 100 था तो कितना हो जाएगा वहाँ पे 60, 60 न्यूटन पर कूलम हो जाएगा। तो एक फिक्स पॉइंट के बाद एक स्केल बना दिया, एक स्केल बना दिया, और स्केल कब काम करेगा, सिर्फ उसके सीधे में जाएंगे तभी काम करेगा, आड़े टेढ़े में जाएंगे तो स्केल काम नहीं करेगा। तो फर्स्ट इसीलिए बना था End On Positions. इसके एंड के पोजीशन से देख रहे हैं, इसके एक्सियल के पोजीशंस में, इसके अक्ष के अनुदिश देख रहे हैं, इसके अनुदैर्ध्य स्थिति में देख रहे हैं। अनुदैर्ध्य मतलब जिस स्थिति में उसी स्थिति में, अनुप्रस्थ मतलब लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्सल, तो ये लॉन्गिट्यूडनल फॉर्म को डिफाइन करता है। चलिए हो गया। अब मान लो कि कोई व्यक्ति जो यहाँ पे था ना, यहाँ पे था तब उसको कितना डिग्री सेल्सियस मिल रहा था, 60 डिग्री सेल्सियस। अब वो ऐसे आगे बढ़ता जाएगा तो अब ये भी तो दूर होता जा रहा है ना, तो मान लो कि अब यहाँ से यहाँ तक आ गया तब कितना हो गया डिग्री सेल्सियस, तब उसको 40 डिग्री सेल्सियस मिला। यहाँ पे फिर 10 सेंटीमीटर तक, मतलब एक फीट तक, 1 फीट फीट में ले रहा हूँ, ठीक है, यहाँ तक आया 1 फीट में, 1 फीट फिर आया तो होगा 20 डिग्री सेल्सियस, फिर 1 फीट में आया, 1 फीट में आया तो कितना होगा 20 20 20 कितना हो जाएगा, आ, इसमें 40 में से फिर 20 माइनस कर दूंगा तो क्या होगा 0 डिग्री सेल्सियस। तो हर फिक्स पॉइंट के बाद अब भी चेंज हो रहा है, ठीक है, लेकिन कैसे जा रहे हैं, इसके एक्सिस के परपेंडिकुलर जा रहे हैं, इसके एक्सिस के परपेंडिकुलर, इसके लंबवत के अनुदिश जा रहे हैं। अब बात को समझे मैं जो बोल रहा हूँ, आग जल रहा है, एक बार मैं आग की ओर आया, ठीक है, तो मैं देखा कि एक फिक्स पॉइंट से क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था, या दूर जाऊंगा तो एक फिक्स पॉइंट से क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा था, पास आने पर एक फिक्स पॉइंट से क्या हो रहा था, बढ़ रहा था, दूर जाने पर एक फिक्स पॉइंट से घट रहा था। अब मैं वहाँ जला के मैं अब दूर जा रहा हूँ ऐसे ऐसा करके, उसके, उसको मिलाने वाली रेखा के लंबवत, उसको मिलाने, उसको मिलाने ज्वाइनिंग जो, जो लाइन ज्वाइनिंग है उसके परपेंडिकुलर अगर मूव करता हूँ तब भी इंटेंसिटी क्या हो रहा है, डाउन हो रहा है, और एक फिक्स टाइमिंग से डाउन हो रहा है। तब अब अगर मान लो ये ऐसा है, यहाँ पे कोई पॉइंट है, एक फीट के दरमियान एक पॉइंट है, आपको एकदम इजी समझ में आएगा, एक फीट के दरमियान एक पॉइंट है और जहाँ पे इंटेंसिटी अपने को मिल गया, मान लो कितना हो गया, सिक्सटी न्यूटन पर कूलम, ठीक, सिक्सटी न्यूटन पर कूलम। फिर मैं क्या हो गया, दस सेंटीमीटर, पर इसको सेंटीमीटर में लिए थे ना, टेन सेंटीमीटर, चलो फिर टेन सेंटीमीटर आया तो मैं देख रहा हूँ कि कितना हो जा रहा पता, ये फोर्टी न्यूटन पर कूलम। फिर और गया टेन सेंटीमीटर, तो देख रहा हूँ कितना हो रहा पता है, टेन सेंटीमीटर जाने के बाद ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी न्यूटन पर कूलम। तो ये जब इसके परपेंडिकुलर अपन आए ना, तब भी ये क्या कर रहा है, एक फिक्स रेट से डाउन होना चालू हो गया, ठीक है। तो दो ही जगह फिक्स आया, एक तो आप एक्सिस, या तो एक्सिस में सीधे सीधे जाओ या उस एक्सिस के परपेंडिकुलर सीधे सीधे जाओ, ठीक। एक्सिस के सीधे सीधे जाओगे तो उसको End On Position बोलते हैं, परपेंडिकुलर अगर एक्सिस के परपेंडिकुलर मूव करेंगे तो उसको बोलते हैं निरक्षीय स्थिति। क्या बोलते हैं उसको, निरक्षीय स्थिति, या उसको बोलते हैं ब्रॉड साइड ऑन position, broadside on position, Hindi में बोलते हैं निरक्षीय या अनुप्रस्थ स्थिति, निरक्षीय या अनुप्रस्थ स्थिति। हो गया, ये दो पोजीशंस आ गया। इसके अलावा कोई पोजीशन हो सकता है क्या? हो सकता है। कैसे हो सकता है? या, या तो मैं एकदम सीधे ही जाऊं एक्सिस में, या उस एक्सिस के क्या करूं परपेंडिकुलर। अगर मैं बीच में कहीं पे भी गुजर जाऊं तो आप घर में चलते कैसे हैं? आप घर में चलते कैसे हैं? एकदम सीधे सीधे चलते हैं क्या? मतलब आपके घर में जो लाइन होगा, मतलब जो टाइल्स वगैरह बिछा होगा, उस टाइल्स में एक एक करके चलते हैं कि कहीं भी चले जाते हैं? अगर मान लो कि आग अगर यहाँ जल रहा था, ऐसे जा रहे थे तो फिक्स पॉइंट से डाउन हो रहा था, ऐसे जा रहे थे फिक्स पॉइंट पे, अगर कोई व्यक्ति ऐसे चले जाए तो अलग होगा ना उसके लिए। अगर कोई व्यक्ति इधर चले जाए तो, तो ये जो देख रहे हैं हम कि वो जनरल है, क्योंकि जनरल क्या हो रहा है कि मैं घर में, घर में अपन जब किसी से मिलते हैं तो कहीं भी चले जाते हैं, और कैसे मतलब कहीं भी अपन चले जाते हैं, किसी भी डायरेक्शन में चले जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक तो आपको सीधे उसी की ओर जाओ या उससे परपेंडिकुलर वाली जो लाइन है उससे जाओ, तो दो डिफरेंट डिफरेंट बना, ठीक है। इसके लिए आपको फिक्स था कि उस पॉइंट के अकॉर्डिंग जाना पड़ेगा। लेकिन अगर जनरल मुझे जाना पड़े तो मैं कहीं भी ऐसे से मूव कर लूँगा, मूव कर लूँगा ना। तो कहीं भी मूव करना मतलब हम जनरल जो यूज़ करते हैं, हम, हम सामान्यतः घर में कैसे चलते हैं, हम कहीं पे भी मूव कर लेते हैं। इस सामान्य स्थिति को, इसी को बोलते हैं इसका सामान्य स्थिति जनरल फॉर्म। याद रखें, अगर सीधे अगर जाएंगे तो क्या होगा एक्सियल, और उसके परपेंडिकुलर जाएंगे तो क्या होगा ब्रॉड साइड, ठीक। और इसके बीच में कहीं पे भी गुजर जाएंगे तो होगा जनरल। मोस्टली अपन जनरल इसका वर्ड क्यों आया, जनरल वर्ड इसलिए आया क्योंकि अपन घर में कैसे चलते हैं, जनरली कहीं से भी चले जाते हैं, अपन किसी भी डायरेक्शन को फॉलो नहीं करते हैं। मतलब या तो ऐसा तो नहीं कि हम ईस्ट की ओर जा रहे हैं तो सीधे ईस्ट की ओर जाओ, वेस्ट की ओर जा रहे हैं तो सीधे वेस्ट की ओर जाओ, नॉर्थ की ओर जा रहे हैं मतलब नॉर्थ की ओर जा रहे हैं तो सिर्फ नॉर्थ की ओर जाओ, ऐसा तो नहीं है ना। हम कहीं भी गति कर लेते हैं। तो हमारी गति कैसी गति है, हमारा जो मोशन है वो कैसा मोशन है, हमारा जो मोशन है वो जनरल मोशन है, सामान्य गति है, ठीक है। तो जो थर्ड स्थिति जो बनती है वो सामान्य स्थिति बनती है। तो ध्यान से समझो, जो थर्ड है वो है जनरल पोजीशंस। क्या बोलते हैं इसको, जनरल पोजीशन, ठीक है। इसको बोलते हैं सामान्य स्थिति, ठीक। तो हम एक इलेक्ट्रिक डायपोल के कारण इंटेंसिटी तीन फॉर्म में निकाल सकते हैं। कितने फॉर्म में निकाल सकते हैं? तीन फॉर्म में। एक फॉर्म क्या था, एक फॉर्म क्या था, एक्सियल है। दूसरा क्या है, ब्रॉड साइड है। थर्ड क्या है, जनरल है। एक अक्षीय स्थिति, अक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति और सामान्य। अक्षीय मतलब उसके अक्ष में जाना, End On Position और एक्सियल पोजीशन का मतलब उसके साथ में जाना। और ब्रॉड साइड और इक्वेटोरियल, इसको ब्रॉड साइड के साथ साथ क्या बोलते हैं, इसका एक और नाम है इक्वेटोरियल पोजीशन। अगर इक्वेटोरियल पोजीशन को बोलेगा तो जो लाइन ज्वाइनिंग है उसके परपेंडिकुलर मूव करना है, ठीक है। अगर जनरल का मतलब ये जो परपेंडिकुलर और ये जो एक्सियल था उसके बीच में कहीं से भी निकल जाओ, ठीक है। इसका वर्ड जनरल क्यों पड़ा, बात तो समझ में आ गया ना। जनरल, जनरल इसलिए पड़ा क्योंकि हम जनरली कहीं पे भी चल सकते हैं। बात क्लियर हो गया आपको। अब और अच्छे समझना है इस टॉपिक को तो देखें क्या करना है, ठीक। अब मैं क्या करूंगा, इस एक एक को लेके मैं डिस्कस करूंगा। अगर आप चाहे आप सी जी सॉरी आप स्टेट बोर्ड के हो, चाहे आप सेंट्रल बोर्ड के हों, तो ध्यान रखना हर बोर्ड के लिए, हर बोर्ड के लिए ये तीन क्वेश्चन अभी बना हुआ, तीन ठोक और बनता है किसके लिए, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए, तीन और बनता है मैग्नेटिज्म के लिए, तो टोटल नौ क्वेश्चन हो गए। ये नौ क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, एक को आप अच्छे समझ लो, अभी ये आना ही एकदम आसान है, एक ही बार में आएगा, एक एक ठोक समझ लिया ना तो बाकी अपने आप बनता जाता है। ठीक है, तो तैयार हैं आप? तो फटाक से इसको नोट कर ले, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए अब बात करते हैं End On Positions. अब हम बात करेंगे End On Positions. End On Positions का मतलब अक्षीय स्थिति। होता क्या अक्षीय स्थिति, समझ ले अच्छे से, ठीक है। End On Position जिसको बोलते हैं अक्षीय स्थिति। ठीक, बात को समझे, बहुत आसान है। सबसे पहले किसके लिए निकाल रहे हैं, इलेक्ट्रिक डायपोल। अगर कल, अगर आप पिछला अगर मेरा वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता होगा कि एक्सियल पोजीशंस में अपन जो जो मोमेंट निकाले थे उसके बारे में अपन बात किए थे। चलिए तो आप सबसे पहले देख लें कि हो क्या रहा है। सबसे पहले तो टाइम जगह बचे, मैं यहाँ बना ले रहा हूँ और यहाँ बना ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे अभी यहाँ तक जाएगा। तो मान ले कि ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, दो पॉइंट है ए और बी। यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज प्लेस्ड है और यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज प्लेस्ड है, और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो टू एल है, याद है ना, शॉर्ट लेंथ, अल्पांश दूरी, ठीक है। ये बोलते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल, ठीक है, कल तो बताया थे। अब हमको उसके एक्सिस में निकालना है, तो इसके एक्सिस को मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, आगे बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे एक पॉइंट ले लिए, यहाँ पे एक पॉइंट ले लिए, ठीक, उसके एक्सिस में, ठीक। वो जो पॉइंट है वो इसके सेंटर, सेंटर से कितने डिस्टेंस पे, सेंटर से वो आर डिस्टेंस पे, कितने डिस्टेंस में, सेंटर से आर डिस्टेंस पे, ध्यान से समझे, सेंटर से कितने डिस्टेंस पे, वो आर डिस्टेंस पे। इस जगह पे अपने को क्या करना, इंटेंसिटी निकालना। इस जगह पे क्या निकालना, नेट इंटेंसिटी निकालना, नेट इंटेंसिटी, ठीक है, परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इस जगह पे हमें क्या निकालना, नेट इंटेंसिटी निकालना, परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। बात समझ में आ गई। अब सोचो, ये प्लस चार्ज है और प्लस चार्ज के पास में है वो पॉइंट, छोटी सी बात है, बड़ा इफेक्टिव है, समझ ले, बड़ा मजा आने वाला है। ये प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज क्या करता है, किसी भी चीज़ को क्या करता है, बाहर की ओर। अपन पॉइंट चार्ज हमेशा क्या लेते हैं, पॉइंट चार्ज, मान लो कि पी पे एक पॉइंट चार्ज, अज्यूम कर रहे हैं कि पी पे का एक पॉइंट चार्ज है, और पी पे जो पॉइंट चार्ज होगा, कहीं पे भी याद रखना जो पॉइंट चार्ज होता है, जो टेस्ट चार्ज होता है, उसको हम लोग स्टार्टिंग से ये कंजप्शन लेके चल रहे हैं, ये मान के चल रहे हैं कि वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। अगर ये पॉजिटिव चार्ज होगा तो ये पॉजिटिव चार्ज उस पर क्या करेगा, जो फोर्स लगाएगा उसके बाहर की ओर लगाएगा, मतलब यहाँ पे जो इंटेंसिटी आएगा वो बाहर की ओर आएगा। ठीक, क्यों बाहर की ओर, क्योंकि ये उस पर ज़्यादा इफेक्टेड है, पहली चीज़। अब ये नेगेटिव चार्ज है, अगर ये पॉजिटिव है, क्योंकि टेस्ट चार्ज अगर यहाँ पे मान लो कि एज्यूम कर लो कि यहाँ पे क्या एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, जिसको बोलते हैं परीक्षण आवेश, परीक्षण आवेश रखा हुआ, परीक्षण आवेश रखा हुआ, तो क्या होगा पता, ये टेस्ट चार्ज क्या करेगा, ये टेस्ट चार्ज के लिए बाहर फोर्स लगाएगा, बाहर तीव्रता लगाएगा, तो ये क्या करेगा, उसको अपनी ओर खींचेगा। क्यों खींचेगा, ये ऐसा, ये इसको अपनी ओर खींचा, तो ये क्या लगाएगा, अंदर की ओर लगाएगा। तो इस जगह पर अपने को इंटेंसिटी क्या निकालना, ई निकालना है। तो एक बात समझ लो बच्चों कि यहाँ पे जो एक टेस्ट चार्ज है, प्लस ए जो है, ए पर जो प्लस क्यू चार्ज है वो बाहर लगा रहा है, और बी पर जो माइनस क्यू चार्ज है उसको अंदर लगा रहा है, ठीक है। तो बताओ वो अंदर आया कि बाहर आया कि उसी जगह पर आएगा, सोचो सोचो, मैं बताऊं, ध्यान पे रखें, ध्यान पे रखें, जो P से A तक का डिस्टेंस है, P से A तक का डिस्टेंस है वो कम है, मतलब ये ज़्यादा इफेक्ट करेगा, ठीक है। हालांकि दोनों एक डायपोल है, डायपोल किसको बोलते हैं, when two equal equal magnitude but opposite charges, जब समान परिमाण के किंतु विजातीय आवेश एक दूसरे से अल्पांश दूरी, दूरी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है ना, तो उस डिफरेंस को ही लेके ध्यान पे रखना कि इसका इफेक्ट यहाँ पे ज़्यादा होगा, इसका इफेक्ट यहाँ पे कम होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस बढ़ रहा है, क्योंकि दूरी के साथ तीव्रता में कमी आती है, डिस्टेंस के साथ इंटेंसिटी हमेशा क्या होता है, डिक्रीज होता है। मान लो कि आग लगाए हैं, हम बहुत दूर खड़े हैं, उस आग का इफेक्ट होगा कि हम पे नहीं होगा, लेकिन पास में जाएंगे तो इफेक्ट क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो पास में ये है तो इस जगह पे इसका इफेक्ट क्या होगा, ज़्यादा होगा, और इस जगह पे इसका इफेक्ट कम होगा। तो यहाँ पे जो नेट इंटेंसिटी होगा ना, वो किधर होगा, उधर होगा, उस साइड बाहर की ओर होगा। क्यों बाहर की होगा, फिर से रिपीट करूँगा, अभी तो समझ में आ गया ना। अब इसका डेरिवेशन अपन सॉल्व करते हैं, फिर लास्ट में जब डेरिवेशन कंप्लीट हो जाएगा तो फिर से मैं इसको समझाऊंगा कि कैसे इसका सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले intensity of electric field, intensity of electric field at P point, at P point due to, थोड़ा सा अच्छे से लिख लेना है ना, due to Intensity of electric field at P point due to plus Q charge, plus Q charge. मैं हिंदी में क्या लिखा हूं, पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसके कारण, प्लस क्यू आवेश के कारण। तो यहां पे लिखेंगे पी बिंदु पर, पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता प्लस क्यू आवेश के कारण, प्लस क्यू आवेश के कारण। तीव्रता का फार्मूला बताएं, तीव्रता का फार्मूला क्या होता है, तो उसके लिए अपन E1 मान लिए, क्या मान लिए उसके लिए E1 लेके चले, ठीक है। डायरेक्शन वेक्टर वगैरह वगैरह ले सकते हो। और इसका याद रखना जो डायपोल होता है उसका डायरेक्शन हमेशा ऐसे लेते हैं अपन ना, ठीक है। हमेशा क्या होता है, नेगेटिव टू पॉजिटिव होता है, मैं पिछली क्लास में आपको डिस्कस करती हूँ। आप डायरेक्शन लेना लो तो डायरेक्ट मैग्नीट्यूड से भी आप काम निकाल सकते हो या डायरेक्शन से भी काम निकाल सकते हो, डायरेक्शन वाइज ही यूज़ कर लो। तो <clears throat> अब यूनिट वेक्टर अपन इसी को मान लेंगे ना, इसी का इसको क्या मान लेंगे, यूनिट वेक्टर, इसका यूनिट वेक्टर ले लेंगे पी कैप, दोनों के लिए डायरेक्शन वाइज आप यूज़ कर लेना, मस्त लगेगा। तो one upon four pi epsilon naught, और ये मान लेना कि पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट अपन किसमें कर रहे हैं, वैक्यूम में कर रहे हैं। पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट किसमें कर रहे हैं, वैक्यूम में कर रहे हैं, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। तो प्लस क्यू चार्ज, डिस्टेंस कहाँ से देख रहे हैं, ए से पी तक का देख रहे हैं, तो ए से पी तो क्या हो जाएगा, ए पी का होल स्क्वायर। क्यों, क्योंकि हमको पता है इंटेंसिटी का फार्मूला क्या होता है, E is equal to one upon, एक मिनट थोड़ा सा डायरेक्शन को भी मैं लेके चल जा रहा हूँ ना, तो डायरेक्शन के लिए थोड़ा जगह छोड़ देता हूँ। डायरेक्शन किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसका पी कैप क्या हो जाएगा ऐसे ही, ठीक है। और फार्मूला ई वाला क्यों लगा, क्योंकि हमको पता है कि E is equal to one upon four pi epsilon naught Q by क्या होता है, आर स्क्वायर। तो सेम वही रखें, क्यू के जगह पे प्लस क्यू रखें, आर के जगह पे क्या लिखें, ए से पी तक का डिस्टेंस, तो क्या हो जाएगा ए पी का होल स्क्वायर। होपफुली यहाँ तक समझ में आ गया। अब गौर से देखें इस डायग्राम को, according to diagram, according to diagram, ठीक है, चित्र के अनुसार, चित्र के अनुसार अपन डायग्राम बेसिस, तो डायग्राम के अनुसार अगर अपन अकॉर्डिंग टू डायग्राम देखें, ओ से जो पी तक का डिस्टेंस है, ओ से पी, ये ओ ले लो, इसको पी ले लो, ओ से पी, ठीक है, मैं दिख रहा है ना, यहाँ पे ओ है और यहाँ पे क्या है पी, तो ओ से पी तक का अपन बात कर रहे हैं। तो यहाँ से यहाँ तक का टू एल है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा एल, और यहाँ से यहाँ तक का भी कितना होगा एल, मतलब ओ से ए तक का डिस्टेंस कितना एल है, और ओ से पी तक का जो डिस्टेंस है वो आर है, वो कितना हो गया आर, ठीक। तो हमको क्या निकालना है, ए पी, ए से पी निकालना है। तो आप बता सकते हो ना, जो ओ से पी है, जो ओ से पी है वो किससे मिलके बना है, O A plus A P, A P का वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो O P minus O A, A P is equal to O से पी, ओ से पी कितना चल रहा है आर, माइनस ओ से ए कितना चल रहा है एल, तो ए पी का वैल्यू कितना हो गया आर माइनस एल, कितना आ गया आर माइनस एल। इस वैल्यूज को लाके इस इक्वेशन में रख दो तो मान रखने पर, मान रखने पर, तो यहाँ पे लिखेंगे इंग्लिश में अपन पुटिंग द वैल्यू, जब वैल्यू पुट कर देंगे तो E one is equal to कितना होगा one upon four pi epsilon naught, Q तो जैसे का वैसे, यहाँ से इसका वैल्यू कितना निकला आर माइनस एल का होल स्क्वायर और पी कैप, ये अपना क्या निकल गया, ये आ गया ई वन। ठीक, अब वैसे क्या निकालना ई टू, ठीक, तो ई टू निकालने के लिए क्या करेंगे, अच्छे समझ लें, फिर से आपको लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा वैसे ही अतः, ठीक है, इसी को लिखना पड़ेगा intensity, intensity of electric field, field at P point, at P point due to minus Q charge. Hindi में क्या लिखेंगे आप, ऋण आवेश के कारण, किसके कारण, ऋण आवेश के कारण P बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इसको इक्वेशन नंबर वन ले लें आप, हाँ ध्यान रखेंगे कि अपन दोनों को साथ में सॉल्व करेंगे। तो विद्युत क्षेत्र तीव्रता, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान अब वो आएगा ई टू। डायरेक्ट फार्मूला जो अपन यूज कर रहे हैं इस फार्मूले से मैं डायरेक्ट लिखूंगा, directions one upon four pi epsilon naught, मैं डायरेक्शन मेंशन कर रहा हूँ तो प्लस माइनस मेंशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो सिर्फ इसको क्यू लिखूंगा यहाँ पे, ठीक है। आर के जगह पे होता है दोनों के बीच का डिस्टेंस, तो मैं यहाँ लिया था तो ए से पी तक का डिस्टेंस लिया था क्योंकि चार्ज यहाँ पे था। अब चार्ज यहाँ पे है तो यहाँ से मुझे यहाँ तक का डिस्टेंस लेना, तो इस डिस्टेंस को बोलते हैं बीपी। क्या लिखेंगे, बीपी का होल स्क्वायर और इसका डायरेक्शन कैप क्या ले लेते हैं पी, जो कि अपोजिट है उसीलिए माइनस लगेगा बाद में, जो कि विपरीत है इसलिए वो क्या लगेगा माइनस बाहर, क्योंकि एक बाहर बल लगा और दूसरा क्या लगा अंदर बल लगा रहा। अब सोचने की बात है बीपी का मान कैसे निकालेंगे, अब सोच लें आप, फिर से वही डायग्राम बना रहा हूँ मैं ऐसे करके, यहाँ पे बी है और यहाँ पे ओ है और यहाँ पे पी है। बी से ओ तक का जो डिस्टेंस है वो एल है, ओ से पी तक का जो डिस्टेंस है वो आर है। तो आप बता सकते हैं कि बीपी जो है किसका वैल्यू, बी से पी तक का जो वैल्यू, जो बीपी है वो किस किस से मिलके बना है, बीओ plus OP. तो बीपी का जो वैल्यू निकला, बी से ओ कितना चल रहा है, एल और ये आर, तो कितना आ गया इसका value, R plus L, BP का वैल्यू आ गया। क्लियर ना तक? बीपी का वैल्यू मैंने यहाँ तक निकाल लिया। अब बीपी का वैल्यू यहाँ लाके पुट कर देंगे तो हमको क्या नहीं मिल जाएगा, इक्वेशन नंबर टू मिल जाएगा। अब इक्वेशन नंबर टू और वन, ठीक है। अब मैं कुछ बोलना चाह रहा हूँ, उसको थोड़ा ध्यान समझेंगे ना तो ज़्यादा फायदे में रहेंगे। सुन लें आप, एक काम करो, इसको पहले नोट कर लो आप, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और सारे बोर्ड वोर्ड के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ केयरफुली इसको पढ़ लें अच्छे से, फटाफट नोट कर लें प्लीज़। अब इस बीपी का वैल्यू को लाके इक्वेशन में पुट कर देंगे, इक्वेशन इसी वाले इक्वेशन में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन, फ्रॉम इक्वेशन, समीकरण के अनुसार। तो जो इक्वेशन में पुट करोगे E2 is equal to one upon four pi epsilon naught, यहाँ पे Q चल रहा है, B से P तक का जो डिस्टेंस है वो कितना चल रहा है, R plus L का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है, और यहाँ पे क्या लिखेंगे P cap. इसको इक्वेशन नंबर टू, आपको इक्वेशन नंबर वन और टू समझ में आ गया होगा। अब इक्वेशन नंबर वन टू आ गया ना, तो अब अपन निकालेंगे। अब बात को समझो, जो मैं कहना चाह रहा हूँ, जो मैं फील कर रहा हूँ वो आप फील कर रहे हैं, ठीक। सोचें कि मैं यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है, यहाँ से कुछ दूरी पे, मतलब एक मीटर की दूरी पे, कितने मतलब दो मीटर की दूरी पे एक व्यक्ति मुझे अपनी ओर से धक्का मार रहा है। अच्छे समझना, एक ही बार में समझ में आएगा, ना समझ आने के लिए ऐसे कोई बात ही नहीं है, अच्छे समझ लें, एक ही बार में समझ में आएगा। मैं यहाँ खड़ा हूँ, यहाँ से थोड़े दो मीटर दूर, दो मीटर दूर एक ताकतवर व्यक्ति खड़ा है, ठीक है, और उससे एक मीटर दूर एक और ताकतवर व्यक्ति खड़ा है। दोनों की ताकत सेम है, दोनों का ताकत क्या सेम है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझसे दो मीटर दूर एक और व्यक्ति खड़ा है, उससे एक मीटर दूर, मतलब वो जो खड़ा, उस साइड वाला जो आदमी खड़ा है वो मेरे से कितने दूर तक खड़ा, तीन मीटर की दूरी पर, और ये मुझसे कितनी दूरी पर खड़ा, दो मीटर की दूरी पर, ठीक है। अब रस्सी बांध के, मतलब रस्सी या लकड़ी से कोई मुझे ये वाला जो पास में खड़ा ना वो धक ढकेल रहा है, लेकिन जो दूर खड़ा वो खींच रहा है, तो बताइए मैं किधर आऊँगा, बताइए। ऑब्वियस है कि मैं दूर जाऊँगा। रीज़न, क्योंकि जो पास में जो खड़ा है ना, पास में जो खड़ा है उसका इफेक्ट मेरे पे ज़्यादा होगा, जो दूर में, हालांकि दोनों का आपस में दोनों का इफेक्ट सेम है क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम था, ठीक है, लेकिन ये मेरे पास खड़ा इसीलिए उसका इफेक्ट मेरे पे ज़्यादा होगा, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, दूर जाऊंगा। तो बात समझना यहाँ पे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। वही कहना चाह रहा है कि यहाँ पे अगर कोई टेस्ट चार्ज होगा ना तो उसका इफेक्ट, इसका इफेक्ट ज़्यादा होगा कंपेयर टू इसका इफेक्ट। क्यों? क्योंकि ये पास में वाला चार्ज का है और ये किसका है, दूर वाले चार्ज का है। ये बाहर की ओर क्यों लगा, क्योंकि हम लोगों ने इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम जब पढ़े थे तभी हमने इस बात को क्लियर कर दिया था कि जो E1 जो होगा वो किसके लिए था, E1 किसके लिए था, E1 हमेशा प्लस से, प्लस चार्ज के लिए था, बाहर की ओर जो लगता है उसके लिए था। और E2 किसके लिए लेते हैं, या फिर E किसके, मतलब अंदर की ओर जो रहेगा वो नेगेटिव चार्ज के लिए रहेगा। इसको मैंने प्रूफ करके भी वहाँ पे दिखाया था, ठीक है। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, यहाँ तक अच्छे से नोट करना, समझ में अगर नहीं आएगा तो डाउट अगर है तो कमेंट में पूछें, डाउट है तो कमेंट में पूछें। अगर आप चाहते हैं कि इसी को और एक एक्सट्रीम लेवल पे लेके जाएं, अगर आप चाहते हैं कि इसी को कंपटीशन लेवल पे लेके जाएं, iit-jee की neet, हम तो 12th पढ़ ही रहे हैं क्या, 12th के साथ साथ आप चाहते हैं कि iit-jee neet की तैयारी करना चाहते हैं तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको बताऊंगा कि आपका पोटेंशियल बेसिस पे कि आपको कहाँ लेना। मेरी कोर्सेज 3 जगह पे लिस्टेड है, आप 3 जगह पे कहीं पे भी लिस्ट कर सकते हैं, विद्याकुल पे है, एक यूट्यूब एक्सट्रीम पे है, और किस पे, अन academy पे, ठीक है। अन academy में भी लाइव आने वाला हूँ अब से मैं, तो ध्यान रखें आप अपने पोटेंशियल बेसिस पे मुझसे पहले बात करें, मैं आपको बताऊंगा कि आपका पोटेंशियल बेसिस पे आपको कहाँ पे ज्वाइन लेना चाहिए। हर तीनों जगह पे, तीनों जगह पे अन academy पे तो नहीं, लेकिन विद्याकुल और यूट्यूब एक्सट्रीम पे बहुत ज़्यादा भी डिस्काउंट चल रहा है। कुछ बच्चों के लिए था, एग्जैक्टली 30 तक था, लेकिन उसको एक्सटेंड किया गया, थोड़ा सा बढ़ा दिया गया। अगर आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि आप iit या neet की तैयारी कर सकते हैं तो बिल्कुल बिंदास होकर तैयारी कीजिए। मैं हर दिन आपको आने वाला हूँ पढ़ाने के लिए, तो बिल्कुल अच्छी तैयारी करें, जहाँ समझ में ना कमेंट करें और अपने साथ अपने दोस्तों को भी जोड़ें, ठीक। मेरे इतने सालों का जो एक्सपीरियंस है वो आपके काम आने वाला है, तो तैयार हो जाएँ। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आप लिखेंगे then the net field intensity, field intensity at P point, P point, अतः P बिंदु पर, P बिंदु पर परिणामी विद्युत क्षेत्र तीव्रता, किसका, कौन सा, परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब बात को समझें, ये ऐसा लाइन था, ये पॉइंट P था, पॉइंट P पे जो इंटेंसिटी वो क्या E है, इधर E1 खींच रहा है और इधर क्या चल रहा है, E2 खींच रहा है। E2 का डायरेक्शन इधर है, E1 का डायरेक्शन इधर है, तो इस पे जो इंटेंसिटी होगा, जो नेट इंटेंसिटी होगा वो क्या होगा, इन दोनों को मिला के होगा। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि एक उधर खींच रहा है, एक उसके अपोजिट खींच रहा है, लेकिन उधर खींचने वाला ज़्यादा ताकतवर है और इधर खींचने वाला कम ताकतवर है, क्योंकि इसका डिस्टेंस बढ़ गया, ठीक है। इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड में जितना उसका डिस्टेंस बढ़ेगा उतनी उसकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी। कहने का मतलब अगर कहीं पे आग जल रहा है, अगर जितना उसके पास जाऊंगा उतनी उसकी तीव्रता बढ़ेगी, जितना उससे दूर जाऊंगा उतनी उसकी तीव्रता क्या होगी, कम होती जाएगी। बात समझ में आ रहा है ना? तो उससे जगह पे उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, कम होगी। तो E is equal to E one का वैल्यू अभी थोड़ी देर पहले निकाला था, मुझे याद है, मैं लिख ले रहा हूँ, one upon four pi epsilon naught Q, और वहाँ पे था ए पी, ए पी का वैल्यू मैंने निकाला था आर माइनस एल, ठीक है, का होल स्क्वायर। मैं डायरेक्शन यूज़ नहीं कर रहा हूँ, कैप्ट वेक्टर में डायरेक्ट एक साथ लिख लूँगा। तो फिर माइनस, माइनस साइन यहाँ पे क्यों आया, तो यहाँ पे आप लिख लेना माइनस इसलिए आया कि दोनों का डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे लिख लेंगे डायरेक्शन अपोजिट, ठीक है, दिशा अलग है, दिशा अलग अलग है, इसलिए ऋण चिन्ह है। फिर इसका ई टू का वैल्यू अभी निकालें, क्या निकालें, one upon four pi epsilon naught Q R plus L का होल स्क्वायर। यहाँ तक अगर आपको आ गया, अगर आप इसको नोट नहीं किए तो वीडियो को पॉज करें, नोट करें, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब इसका जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो और ज़्यादा एक्साइटमेंट है, क्योंकि इससे रिलेटेड मैं बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आपको बताता चल जाऊंगा। कुछ न्यूमेरिकल मैं आपको आईआईटी तक का लेके चला जाऊंगा, ठीक है ना, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मेरे साथ बने रहें, लोगों को जोड़ें और जहाँ समझ में नहीं आता पूछें। अगर आप में बात है पोटेंशियल अलग से कुछ करने की तो मुझसे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको लेके चला जाऊँगा अलग लेवल पर, ठीक। तो देखिए ये हो गया। अब इन दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन दिख रहा है, one upon four pi epsilon naught Q, दोनों में क्यू सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आर माइनस एल का होल स्क्वायर, ये माइनस है, one upon R plus L का होल स्क्वायर, ठीक। हम, हम अब हम इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करते हैं, तो सॉल्व करने के लिए E is equal to, हालांकि डायग्राम की अब जरूरत नहीं है तो मैं डायग्राम को इरेज कर दे रहा हूँ, ठीक है। आप लोगों ने अगर नोट कर लिया होगा तो जब जरूरत पड़ेगी तब हम इसके लिए बात कर लेंगे, ठीक है। एक ही बार में आप ख़त्म करते हैं डेरिवेशन को, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ना, बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और कुछ क्वेश्चंस इसका रिलेट करता है कंपटीशन के लिए भी, ठीक। देखें तो E is equal to दोनों में कॉमन दिख रहा था one upon four pi epsilon naught Q. जब एलसीएम लेंगे तो ये इधर आता है आर प्लस एल का होल स्क्वायर, ये इधर आएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर, नीचे क्या बचा आर माइनस एल का whole square R plus L का होल स्क्वायर बचा ना। अब क्या करेंगे, <clears throat> अब ये करेंगे one upon four pi epsilon naught Q, इसको जब हम ब्रेक करेंगे A square B square plus two A B, याद है ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला, फिर minus R square plus L square minus two R L, ठीक है। देखो इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है, तो मैं क्या करता हूं दोनों का स्क्वायर को मैं बाहर ले लेता हूं, दोनों के स्क्वायर को मैं बाहर ले लिया। अब ब्रैकेट ओपन कर दो आप, one upon four pi epsilon naught, ठीक। तो यहाँ पे हो जाएगा क्यू, ब्रैकेट ओपन करते हैं, R square L square two R L, R square L square, minus जाएगा तो इसको माइनस इसको माइनस, जो माइनस उसको प्लस कर देगा, ठीक है। अब एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो याद है ना A square minus B square का होल स्क्वायर, उस बेसिस पे ये कटा और ये कटा, two R L two R L is equal to one upon four pi epsilon naught Q, और यहाँ पे हो जाएगा फोर आर एल और यहाँ पे R square minus L square का होल स्क्वायर हुआ ना। अब इसको थोड़ा सा मैं तोड़ रहा हूँ, ध्यान से समझेंगे।
One upon four pi epsilon naught, चार को लिख सकता हूँ टू इंटू टू, फोर को क्या लिख सकता हूँ टू इंटू टू, तो टू इस क्यू को अंदर लेके चला गया, साथ में एल को भी रखा, आर को बाहर निकाल दिया। चलो कितने बच्चों को चमक गया बताओ टू क्यू एल, कितने बच्चों को क्लिक किया कि टू क्यू एल आज से पहले कभी देखें? यस, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पढ़े हैं ना, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट कितना होता है टू क्यू एल, कल ही तो हम पढ़े थे, मतलब पिछली क्लास में हम पढ़े इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट, इसको क्या बोलते हैं डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट, ठीक है, द्विध्रुव आघूर्ण, क्या बोलते हैं इसको आघूर्ण। चलिए इसका वैल्यू ला के रख दो, E is equal to one upon four pi epsilon naught two, और इस पूरे का वैल्यू पी, और ये हो गया आर, नीचे बचा R square minus L square का होल स्क्वायर। इस फार्मूले को तो रट लें, इस फार्मूले को तो रट लें, क्योंकि यही वो फार्मूला है अक्षीय स्थिति के लिए, ठीक है, कि एक पॉइंट देख इलेक्ट्रिक डायपोल का अगर इस एक्सिस में जाऊंगा तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, इतने इतने डिस्टेंस में इंटेंसिटी का वैल्यू इतना इतना होता जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एल वेरी नहीं करेगा, एल चेंज नहीं होगा, लेकिन आर चेंज होता जाएगा, उस आर के बेसिस पे अपने को करना है। क्लियर? अगर यहाँ तक समझ में आएगा तो पॉज करें, फटाफट नोट करें, फिर हम आगे चलते हैं, जल्दी करें, टाइम वेस्ट ना करें। चलिए अब पॉज करके नोट कर लेना, मैं इसको आगे कंटिन्यू बता दे रहा हूँ। चलिए ये आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंडीशन अपन बनाते हैं, conditions are very important. Condition का मतलब है स्थिति, माना, ठीक है, let R are much than greater of L, मतलब माना किसी स्थिति में आर जो है वो बहुत बड़ा है किससे, एल से, आर बहुत बड़ा एल से। अब कहने का मतलब क्या हो रहा है पता है, कहने का मतलब ये डायपोल है, यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है, यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज है, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है कितना है वो टू एल है, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा वो एल हो जाएगा। अभी इसका सेंटर है, सेंटर से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे यहाँ पे पी पॉइंट है, तो ये जो डिस्टेंस हो गया आर, दिख रहा है ना, आर इतना बड़ा है और एल क्या बहुत छोटा है, आर इतना बड़ा हो एल क्या है बहुत छोटा है। अगर आपने मेरे इलेवेंथ का बेसिक पढ़ा होगा तो बड़े छोटे को लेके मैंने बहुत सारी बातें की हैं, और इलेवेंथ का क्लास अब स्टार्ट होने जा रहा है फिर से नए सिरे से, तो मेरे साथ बने रहें और लोगों को जोड़ें जोड़ें, क्योंकि अब हम यूट्यूब पे एक धमाल करने वाले हैं, ठीक है ना। हर बच्चे को फिजिक्स समझ में आएगा, हर बच्चा फिजिक्स पढ़ेगा, हर बच्चा कनेक्ट रहेगा, ठीक। फिजिक्स के साथ iit-jee की भी तैयारी करेगा। मैं कंपटीशन का भी एक पैरेलल बैच लेके आ रहा हूँ उन बच्चों के लिए जो पेड कोर्सेज के लिए नहीं जा सकते हैं, और थोड़ा सा आपका सिलेबस भले लैग करेगा, थोड़ा सा धीरे धीरे चलेगा, लेकिन हर चीज़ आपको समझ में आएगा। अगर आपके पास पोटेंशियल है, अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है, अगर आपको लगता है कि आप पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं तो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए पेड कोर्स, क्योंकि पैरेलल में दो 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 चीज़ें चल रही हैं, OPTICS भी चल रहा है और ELECTROSTATICS भी चल रहा है। हम दोनों को जल्दी से जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि हम दिवाली या दिवाली से पहले तक उसको खत्म कर दें, ठीक है। चलिए अब तैयार हो जाइए।
अब अगर ये इतना बड़ा होगा ना तो यहाँ पे आर बहुत बड़ा हो गया, एल छोटा हो गया, तो जो छोटा होता है उसका जो वर्ग होता है वो और भी छोटा होता है, इतना छोटा होता है कि उसका वैल्यू जीरो ले लेते हैं। कैसे? तो सोचें सोचें कि अगर अपने पास एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मेरे पास 0.5 है, 0.5 है, अगर इसका स्क्वायर करूंगा ना तो 0.25 हो जाएगा। तो पहले देखो फाइव पॉइंट फाइव था, पॉइंट टू फाइव हो गया। मतलब किसी भी चीज़ का अगर स्क्वायर करते हैं, अगर वो वैल्यू स्मॉलेस्ट वैल्यू है तो स्क्वायर करने के बाद उसका वैल्यू और स्मॉल हो जाता है। मतलब कोई भी अगर, आ, कोई भी अगर राशि है, अगर उसका वर्क करते हैं, अगर राशि अगर छोटी है तो ठीक है ना, पॉइंट के बाद है तो, अगर राशि छोटी है तो उसका वर्क करते हैं तो उसका मान और भी छोटा हो जाता है। ध्यान पे रखेंगे इस बात को आप, है ना। तो अब चलिए फटाफट अपन करते हैं इसको। तो अब इसका वैल्यू हो गया जीरो किस कंडीशंस में, तो देखें यहाँ पे E is equal to क्या चल रहा था, one upon four pi epsilon naught two P R R square, L बहुत छोटा हो गया और एल स्क्वायर की वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो, तो उसके जगह पे मैंने क्या रख दिया जीरो, जीरो का स्क्वायर is equal to, अच्छा पी कैप भी ले लो, डायरेक्शन आपको शो कर रहा है क्योंकि वेक्टर दिखा रहा हूँ मैं, four pi epsilon naught two P R, ये आ जाएगा टू टू जा फोर, तो आर की पावर फोर, पी कैप एक एक बार कट गया, तो E is equal to one upon four pi epsilon naught two P by क्या होगा आर क्यूब और साथ में पी कैप। ये भी एक फार्मूला होगा। ये किस कंडीशंस के लिए? ये उस कंडीशंस के लिए जब अपने को क्या करना है, डायपोल से बहुत दूर जाके क्या करना है, intensity of electric field find out करना। ये उस स्थिति के लिए जब डायपोल से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे जाके अपने को क्या करना, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड को फाइंड आउट करना है। होपफुली आपको समझ में आ गया। सबसे इंपॉर्टेंट अब जो बता रहा हूँ ध्यान पे रख लें, ठीक। सबसे इंपॉर्टेंट अब जो बता रहा हूँ उस चीज़ को आप ध्यान से समझ लें कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक। पहला चीज, इलेक्ट्रिक डायपोल का डायरेक्शन क्या होता है, minus Q to plus Q, बताया था ना। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन क्या होता है, वैद्युत द्विध्रुव का डायरेक्शन क्या होता है, माइनस से प्लस की ओर, ठीक। अच्छा अब बताओ, अभी जो अपन डायग्राम बनाए थे, एक काम कीजिए इसको आप नोट कर लीजिए पूरा, फिर मैं आपको डायरेक्शन बता रहा हूँ। अब जो बता रहा हूँ वो आपको क्लिक करेगा और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो आगे आपको काम आएगा, ठीक है। तो फटाक से नोट कीजिए। अगर आपने नोट कर लिया होगा तो यहाँ पे देखें, देखें <clears throat> यहाँ पे था, मैं स्टार्टिंग वाला जो डायग्राम है उसी के बारे में बात कर रहा हूँ, माइनस क्यू चार्ज और प्लस क्यू चार्ज, ठीक है। तो डायपोल का डायरेक्शन क्या होता है, हमेशा नेगेटिव टू पॉजिटिव होता है, ठीक। और इस जगह पे आए थे, यहाँ पे पी पॉइंट था, पी एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट था, प्रेक्षण बिंदु था, यहाँ पे ई वन इधर था और ई टू इधर था, ठीक है। ई वन और ई टू का डायरेक्शन क्या था, अलग अलग था। अब आपको पता है इन दोनों में फाइनल डायरेक्शन क्या होगा, तो याद रखना इस दिशा में ना जो अंतिम जो आया था वो उधर रहेगा। क्यों? क्योंकि इसका इफेक्ट ज़्यादा और इसका इफेक्ट कम है, तो जो लगेगा वो उधर ही लगेगा, तो इसका जो मेन डायरेक्शन होगा इधर ही होगा। मतलब ये है कि अगर अक्षीय स्थिति ले रहे हैं, अगर End On Positions ले रहे हैं, तो इसका जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, जो परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा होगी, वो भी माइनस से किसकी ओर होगी, प्लस की ओर होगी। लिख लेना, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड उसी डायरेक्शन में होगी जिस डायरेक्शन में क्या होगा, ये मूव करेगा। मतलब माइनस से प्लस जा रहा है तो इसकी इंटेंसिटी, जो नेट इंटेंसिटी होगी वो भी किधर होगा, माइनस से प्लस होगा। मेरी बात क्लिक कर गई होगी। अगर आपको यहाँ तक समझ में आ गया तो जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आने वाला, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स अपन डिस्कस करने वाले हैं और टेंशन लेने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और आप अगर चाहते हैं सिलेबस जल्दी खत्म हो जाए और आईआईटी लेवल तक खत्म कर दे, तब आप पेड कोर्स में, नहीं तो आप यहाँ पे बने रह सकते हैं कि उन बच्चों के लिए जो बिल्कुल समर्थ समर्थ नहीं है करने के लिए, मैं आपके साथ बना हुआ हूँ, बिल्कुल बिंदास रहें, लेकिन और लोगों को जोड़ें, हमारे परिवार को बड़ा करने की कोशिश करें, हम सब मिलकर फिर और अच्छे लेवल पे तैयारी करेंगे। ठीक है, आज इन्हीं शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद मेरा क्लास अटेंड करने के लिए, मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए फिर से तहे दिल से आपका धन्यवाद। Okay, thank you.